Hello everyone, myself Pramod Dhaka, team physics CLC Sikar. तो डियर, इस सेशन में हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं मेडिकल की GURUNEETi, और GURUNEETi में हम 2013 से 2022 के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे। GURUNEETi का सबसे बड़ा फायदा बच्चों के एक सबसे बड़े सवाल का जवाब। बच्चों का सबसे बड़ा सवाल इस समय यह होता है कि सर कौन सा चैप्टर ज्यादा रिवाइज करें, किस चैप्टर पे ज्यादा स्ट्रेस रखें, उस चैप्टर में कौन-कौन से पॉइंट्स हैं स्पेसिफिकली जो हमारे कवर होने चाहिए। तो उनका जवाब केवल एक ही चीज से मिल सकता है कि 2013 से पिछले 10 सालों में जो NEET के एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं, यदि हम उन्हें सोल्व कर लें तो हमें पता चलेगा कि कुछ ऐसे पॉइंट्स जिनको हम बहुत हल्के में बस चलते फिरते निपटा देते हैं, वहां से एग्जाम में क्वेश्चन आ जाते हैं, और कुछ ऐसे पॉइंट्स जिन पे हम बहुत ज्यादा स्ट्रेस देते हैं, दो तीन क्लासेस भी देते हैं, उनको सोल्व करने में मजा भी आता है, बट वो काफी ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग होते हैं और उनसे एग्जाम में आने वाले क्वेश्चनों का नंबर है जीरो। जैसे अपन बात करें कंस्ट्रेंट मोशन को लेकर, तो कंस्ट्रेंट मोशन में बहुत हल्के फुल्के NEET के एग्जाम में बहुत आसान से क्वेश्चंस आते हैं, जबकि कंस्ट्रेंट मोशन में दो पुली तीन पुली इनके रिगार्डिंग अपन क्वेश्चन सोल्व करते हैं। तो एग्जाम टाइम में ऐसी चीजों से जो टाइम कंज्यूमिंग और एग्जाम ओरिएंटेड नहीं है, उनमें थोड़ा सा बेसिक सुपरफिशियली पढ़ के उन टॉपिक्स में थोड़ा सा निकला जाए और उन टॉपिक्स पे ज्यादा स्ट्रेस दिया जाए जो एग्जाम में नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा लेकर आते हैं। उनके रिगार्डिंग अपन छोटे-छोटे थ्योरी के पॉइंट्स जो छोड़ देते हैं वो हमें छोड़ने नहीं चाहिए। तो चलिए सर अपन स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। इस वाली GURUNEETi में मैं आपके लिए two dimensional motion plus projectile motion और एनएलएम प्लस फ्रिक्शन, ये जो दो टॉपिक हैं इनको 2013 से 2022 तक के क्वेश्चंस के लिए सॉल्व करूंगा। तो पहला क्वेश्चन जो हमारा टू डायमेंशनल मोशन से है, उसमें बोला गया है a particle is moving such that its position coordinates are this and this at time t equal to 0, t equal to 2 and t equal to 5 second, coordinates given है, and I have to calculate the average velocity from t equal to 0 to t equal to 5 second. कि सर किसी कण के लिए स्थिति निर्देशांक दिए गए हैं समय t बराबर 0 पर, t बराबर 2 पर, t बराबर 5 पर, t बराबर 2 से 5 तक का औसत वेग ज्ञात करना है। तो चलिए सबसे पहले हम इस क्वेश्चन में रिगार्डिंग जो थ्योरी है पहले उसकी बात करते हैं। किसी भी केस में यदि हमें एवरेज वेलोसिटी या एवरेज एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना होता है तो एवरेज वेलोसिटी का formula displacement, total displacement upon total time taken, and average acceleration is given as total change in velocity over that time interval divided by that time. ये हमारे पास एवरेज वेलोसिटी और एवरेज एक्सेलरेशन के फॉर्मूले आते हैं। तो डेल्टा आर मतलब final position vector minus initial position vector divided by final time minus initial time. Similarly, in case of acceleration, final velocity minus initial velocity divided by final time minus initial time. रास्ते में बीच में कहां रहा, कैसे रहा, इन सब के बारे में कोई भी बात नहीं करनी है। तो अब क्वेश्चन के रिगार्डिंग यदि मैं डाटा की बात करूं तो यह बोला गया है कि पार्टिकल t बराबर जीरो पर, दो पर और पांच पर, जबकि हमें एवरेज कैलकुलेट करना है जीरो से पांच का, तो दो के बारे में कोई जिक्र नहीं किया जाएगा। और इसका डिस्प्लेसमेंट जो मेरे पास निकल कर आएगा वो डिस्प्लेसमेंट निकल के आएगा, देखिए फाइनल पोजीशन वेक्टर जो है वो thirteen i cap plus fourteen j cap है, thirteen i cap plus fourteen j cap, और इनिशियल पोजीशन वेक्टर जो है वो मेरे पास two i cap plus three j cap है, two i cap plus three j cap divided by the time taken and that time is five minus zero. तो ये डाटा मेरे पास निकल कर आया eleven i cap plus eleven j cap divided by five. अब यहां से मैं इलेवन बाई फाइव को तो ले लूं कॉमन और साथ में i cap plus j cap अपने पास आ जाएगा। अच्छा, एक चीज आप और भी कर सकते हैं कि जैसे 2013 से 2022 तक के ये क्वेश्चन हैं, लिंक में हमने पीडीएफ शेयर किया है, तो आप सेशन में क्वेश्चंस देखने से पहले अपने कंसेप्ट्स को चेक करना चाहें तो पहले फाइल डाउनलोड कर लो, क्वेश्चन सोल्व कर लो और जिस क्वेश्चन में पर्टिकुलरली आप अटक रहे हो उसको चेक कर लो। आपको भी पता चल जाएगा कि आप किन क्वेश्चंस के लिए प्रिपेयर हैं और कौन से क्वेश्चंस एग्जाम वाले ऐसे हैं जिन पे आपको अभी उनके रिगार्डिंग और थ्योरी पढ़ने की आवश्यकता है। तो इसके अकॉर्डिंग यदि मैं क्वेश्चन की आंसर की बात करूं then fourth one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। देखो क्वेश्चन नंबर टू ऐसा है कि two cars P and Q start from a point at the same time in a straight line and their positions are represented by XP is equals to AT plus BT square and XQ equal to FT minus T square. At what time do the car have the same velocity? कि दो कारें हैं, एक ही बिंदु पर एक सरल रेखा से चलना प्रारंभ करती है, उनके स्थितियां दी गई हैं, तो किस समय इन दोनों कारों का वेग जो होगा वो समान होगा, ये बतलाना है मुझे। तो देखिए स्थिति के आधार पर वेग और वेग के आधार पर तात्क्षणिक त्वरण यदि मुझे ज्ञात करना हो तो वेग का सूत्र जो होता है वो होता है मेरे पास dr by D T. और एक सरल रेखीय केस में हम सीधा सीधा इसे dx by dt positive और नेगेटिव, राइट और लेफ्ट को डिनोट कर देगा। सिमिलरली यदि मैं एक्सेलरेशन की बात करूं तो एक्सेलरेशन मेरे पास dv by dt या फिर एक स्ट्रेट लाइन में मेरे पास dv by dt से डिनोट हो जाएगा। स्ट्रेट लाइन वाले केस में प्लस माइनस से हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन में, अच्छा इसके अपोजिट यदि मुझे चेंज इन वेलोसिटी या डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करना हो, देखो सिंपल सा है, पोजीशन, पोजीशन से मुझे कैलकुलेट करना हो वेलोसिटी और वेलोसिटी से मुझे कैलकुलेट करना हो एक्सेलरेशन, तो इसमें सीधा सीधा हम डिफरेंशिएशन करेंगे। और इसके अपोजिट यदि मुझे एक्सेलरेशन से वेलोसिटी, चेंज इन वेलोसिटी और पोजीशन कैलकुलेट करना हो, then that will be calculated from integration. Simple सा फंडा है, इसको ध्यान में रखो। तो अब इसके अकॉर्डिंग यदि मैं क्वेश्चन की बात करता हूं तो पॉइंट P का position vector AT plus BT square और केवल और केवल पोजीशन दी गई है। तो यदि मैं कार P के लिए वेलोसिटी कैलकुलेट करूं तो this will be differentiation करेंगे ना। तो देखो जब भी अपन x की पावर n को डिफरेंशिएट करते हैं, इधर t की पावर n बोल दो, तो सिंपल सा फंडा d by dt t raise to the power n, I will write it n t raise to the power n minus one. जैसे यहां पर at तो t की पावर 1 वाला और t square तो 2t। Similarly यदि मैं q की वेलोसिटी की बात करूं तो ये मेरे पास निकल कर आएगी f minus two T. अब मुझे वो टाइम कैलकुलेट करना है जिस पर दोनों कार्स की वेलोसिटी सेम होगी, मतलब VP किसके इक्वल होगा, VQ के। अब VP कितना है, A plus two B T, और VQ किसके इक्वल है, F minus two T. यहां से यदि अपन बात करें टू टी को इधर ले आए, two common B plus one into T and this data is F minus A. तो यहां से यदि मैं टाइम देखना चाहूं तो F minus A divided by two times of B plus one. ये वाला जो टाइम होगा, इस टाइम पर दोनों कार्स की वेलोसिटी जो होगी that will be same. So इसके अकॉर्डिंग यदि अपन बात करें then third one is the correct answer.
चलिए सर, अब आगे यदि मैं बात करूं तो देखो बेटा जी, CLC Sikar में हमने जो नए बैचेस स्टार्ट के अनाउंसमेंट किए हैं वो 6 अप्रैल 2023 में टारगेट बैचेस के लिए, फाउंडेशन कोर्सेज बोले तो इलेवेंथ और twelfth, two in one batches के लिए भी 6 अप्रैल से और 20 अप्रैल से बैचेस हैं। देखिए, मैं टू इन वन कोर्स को लेकर स्पेसिफिकली यदि बात करूं तो ये उन बच्चों के लिए बहुत बेनिफिशियल्स हैं जो बच्चे इलेवेंथ में या तो स्कूल में हैं और उन्हें लगता है कि उन्हें कोचिंग की रिक्वायरमेंट है but we are very late, तो उन बच्चों को हम दो साल में इलेवेंथ और ट्वेल्थ का कंप्लीट कोर्स प्रॉपर क्लासेस के साथ विदाउट सिलेबस कट, ऐसा नहीं कि सिलेबस को बहुत ज्यादा कंप्रेस किया जाएगा, नहीं, बिल्कुल नहीं किया जाएगा, कंप्लीटली सिलेबस का डिस्कशन होगा प्रॉपरली, जैसे रेगुलर बैचेस में होता है वैसे ही। या फिर दूसरे टेंथ क्लास के वो बच्चे जैसे प्री फाउंडेशन में नाइन्थ में कोचिंग में आना चाहते थे बट वो नहीं आ पाए, अब उन्हें लगता है कि अपन जाएं पर वी आर वेरी लेट, तो उनके लिए भी नाइन्थ और टेंथ का कंप्लीट सिलेबस एक साल में without compressing the syllabus complete किया जाएगा। इसके अलावा टारगेट कोर्सेज जो है उनके लिए, मतलब इलेवेंथ और ट्वेल्थ पास स्टूडेंट्स जो हैं उनके लिए हम 20 अप्रैल से दूसरा बैच भी स्टार्ट करेंगे, 6 अप्रैल से पहला है। एनडीए के जो बैचेस हैं इलेवेंथ से ट्वेल्थ मूविंग स्टूडेंट्स के लिए वो 6 अप्रैल और 20 अप्रैल के लिए स्टार्ट होंगे। इसी टाइप से इलेवेंथ फाउंडेशन के जो बैचेस हैं उनका फर्स्ट बैच जो है वो 6 अप्रैल से शुरू होगा और दूसरा बैच जो है वो 6 अप्रैल और 20 अप्रैल से शुरू होगा। लास्ट ईयर तक हम लोग केवल सीकर और अलवर में क्लासरूम्स में थे। इस साल हम लोग सीकर, अलवर और जयपुर तीन जगह क्लासरूम्स में हैं। तो जयपुर में हमारे दो सेंटर्स हैं, मैं साइड में हो जाता हूं, दोनों सेंटर्स का एड्रेस स्क्रीन पे दिया हुआ है। सीकर और अलवर सेंटर का एड्रेस स्क्रीन पे है। इसके अलावा जो बच्चे हमसे टेस्ट सीरीज में जुड़ना चाहते हैं उन लोगों के लिए टेस्ट सेंटर्स दिए हुए हैं। बाकी हम लोग मेडिकल बैच के लिए 30 मार्च से, सॉरी 30 मार्च से 30 मार्च से DIAMOND TEST SERIES शुरू कर रहे हैं। इस DIAMOND TEST SERIES में बेटा कंप्लीट 6 पार्ट टेस्ट जिनमें सिलेबस का रिवीजन प्रॉपरली हो जाएगा। उसके अलावा दो ऑल इंडिया ओपन टेस्ट्स हैं जो कोई भी बच्चा दे सकता है, किसी भी इंस्टीट्यूट का हो चाहे। ये टेस्ट से आपको अपने बारे में ऑल ओवर इंडिया अपनी रैंक चेक करने में हेल्प मिलेगी कि where we stand between among the candidates. इसके अलावा हमारे फुल सिलेबस के जो सेंटर्स पे टेस्ट होने वाले हैं उनको हमने दंगल नाम दिया है और इसके अंदर सात दंगल हैं जो कि 30 मार्च से शुरू होते हुए कंप्लीटली 4 मई तक जाएंगे। चलिए सर हम अपनी बात पे लौटते हैं वापस। क्वेश्चन नंबर तीन के बारे में बात करते हैं। इसमें बोला गया है the x and y coordinates of the particle at any time are, किसी भी टाइम पर पार्टिकल के एक्स और वाई कोऑर्डिनेट्स गिवन है और we have to calculate the acceleration. देखिए बात वहीं पहुंच गई है। अभी तक 2D में हमने शुरू से बात की, हमने कहा average velocity displacement upon time, average acceleration change in velocity upon time, फिर इंस्टेंटेनियस की बात की। दूसरा क्वेश्चन इंस्टेंटेनियस पर था और तीसरा क्वेश्चन जो है वो खुद इंस्टेंटेनियस पर है। तो क्वेश्चन कुछ ऐसा है, पार्टिकल के एक्स और Y coordinates given and we have to calculate the acceleration of particle at time t equal to two second. तो देखिए सबसे पहले हमारे पास एक्स कोऑर्डिनेट जो है पार्टिकल का, that one is 5t minus two t square, और हमें एक्सेलरेशन तक जाना है तो दो बार डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा। वेलोसिटी को लिखा जाएगा बेटा 5 माइनस फोर टी एंड एक्सेलरेशन को लिखा जाएगा माइनस फोर। ये x के लिए है। Y coordinate जो है that is changing with time according to equation 10t, तो Vy comes as 10 and Ay comes as 0। तो किसी भी पर्टिकुलर इंस्टेंट पर यदि मुझे कोऑर्डिनेट पोजीशन वेक्टर लिखना होता है तो मैं लिखता हूं x i cap plus y j cap plus z k cap. Velocity लिखनी हो v x i cap plus v y j cap plus v z k cap, और एक्सेलरेशन लिखना हो तो a x i cap plus a y j cap plus a z k cap. तो यहां यदि मुझे एक्सेलरेशन की बात करनी है, एक्स एक्सेलरेशन माइनस फोर है, वाई एक्सेलरेशन जीरो है और जेड एक्सेलरेशन के बारे में कुछ कहा नहीं, कोऑर्डिनेट के बारे में कुछ कहा नहीं, तो हम उसके जीरो मान के चल रहे हैं। तो केवल और केवल एक्स एक्सेलरेशन है and that one is minus four. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें, question number four. Question number four जो है <clears throat> मतलब एनएलएम 2D का एक मिक्स सा क्वेश्चन है। पहले हम इसके कंसेप्ट की बात करते हैं फिर आगे बात करेंगे। देखिए यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन में यदि रिटार्डेड हो तो हम कुछ वेलोसिटी की इक्वेशन ऐसे, डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन ऐसे 1D में, और वेलोसिटी स्क्वायर, वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट में रिलेशन कुछ ऐसे लिखते हैं। इस वाले केस को हम बिल्कुल 1D की तरह सोल्व कर सकते हैं। देखिए यदि कोई पार्टिकल यहां है, मैं उसका एफबीडी ड्रॉ करूंगा तो इधर फोर्स लगेगा mg cos theta, इधर फोर्स लगेगा mg sin theta, इधर इस पर नॉर्मल एक्ट करेगा, तो यदि पार्टिकल डाउनवर्ड मूव करेगा then g sin theta will be acceleration, और अपवर्ड मूव करेगा then g sin theta will be retardation. हमने क्या किया, पार्टिकल को इधर से फेंका है, इधर से प्रोजेक्ट किया है, तो पार्टिकल इंक्लाइंड प्लेन के अलोंग जाएगा, कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, देन इट विल स्टॉप। तो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन मोशन ही हो गया। अपवर्ड जर्नी के ड्यूरेशन में g sin theta will act like a retardation. तो हमने कहा v square is equal to u square minus retardation का मैग्नीट्यूड g sin theta. और let suppose x distance travel कर रहा है बिफोर कमिंग टू रेस्ट, तो फाइनल वेलोसिटी इज जीरो। यहां से यदि मैं डिस्टेंस की बात करूं then that distance will be u square divided by 2g sin theta. अब दोनों केसेस में क्या किया गया है <clears throat> कि पार्टिकल को अलग-अलग वेलोस, अलग-अलग इंक्लाइंड प्लेन पर, मतलब इंक्लिनेशन एंगल थीटा अलग-अलग है, वेलोसिटी सेम दी गई है, तो आई कैन राइट कि x2 upon x1 that value will be sin theta 1 upon sin theta 2. अब चलिए अपने क्वेश्चन की बात करते हैं कि when an object is shot from the bottom of a long smooth inclined plane kept at an angle 60 degree with the horizontal, it can travel a distance x1 along the plane. मतलब 60 डिग्री वाले पर फेंका तो x1 distance travel किया। But when the inclination is decreased to 30 degree, the same object is shot with the same velocity, it can travel a distance x2. इस केस में x2 distance travel करता है। We have to find the ratio x1 by x2, तो अपना जो आएगा उसका अपोजिट अपन देख लेंगे। फर्स्ट केस में एंगल 60 डिग्री, सेकंड केस में 30 degree. Then sin 60 is root 3 by 2, sin 30 is 1 by 2. तो x1 by x2 जो मेरे पास निकल कर आ रहा है, that value is coming as 1 by root 3. So according to this, first one is the correct answer. चलिए सर, अब ये चार क्वेश्चन हमने स्पेसिफिकली 2D में रखे हैं। उसके आगे के जो क्वेश्चंस हैं उनमें मतलब हमने 2D को भी बेसिकली 2D और प्रोजेक्टाइल में, कि प्रोजेक्टाइल एक स्पेसिफिक केस है, उसमें ब्रेक कर लिया। तो इस क्वेश्चन में बोला गया है कि the velocity of a particle at the initial point A is this, its velocity at point B. देखिए पॉइंट ए पर इसकी वेलोसिटी दी हुई है और पॉइंट बी पर पूछा है जहां बी फाइनल पॉइंट है। चलिए थोड़ा सा वेलोसिटी रेंज, मैक्सिमम हाइट अलग-अलग पॉइंट्स पे किस टाइप से होती है, इनको लेकर अपन बात करते हैं। तो प्रोजेक्टाइल मोशन में यदि मैं पार्टिकल को इनिशियल पॉइंट से प्रोजेक्ट करूं और पार्टिकल यहां स्ट्राइक करे, यहां स्पीड है u, ये वाला एंगल है थीटा, तो इधर वेलोसिटी होगी u cos theta projection point पर, <clears throat> इधर होगी u sin theta. Striking point पर ये वेलोसिटी u cos theta ही रहेगी, ये वाली वेलोसिटी डाउनवर्ड डायरेक्शन में u sin theta होगी। मैक्सिमम हाइट वाले पॉइंट पर ये वाली वेलोसिटी जो है u cos theta ये रहेगी। मतलब हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी सेम रहती है, वर्टिकल पहले डिक्रीज होती है फिर डाउनवर्ड डायरेक्शन में इंक्रीज होती है। मैक्सिमम हाइट वाले पॉइंट पर केवल हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होती है। इसके अलावा यदि मैं इस रेंज की बात करूं तो पार्टिकल की हॉरिजॉन्टल रेंज होती है u square sine two theta upon g. यदि आपने पार्टिकल को यहां से t बराबर जीरो पर प्रोजेक्ट किया, पार्टिकल यहां t बराबर कैपिटल T पर स्ट्राइक करता है, तो टाइम ऑफ फ्लाइट का फॉर्मूला होता है two u sine theta upon g. Path के ड्यूरेशन में जो मैक्सिमम हाइट होती है वो होती है u square sine square theta upon two g. इसके अलावा प्रोजेक्टाइल मोशन में एक इक्वेशन और दी जाती है, y बराबर x tan theta minus g x square upon two u square cos square theta, और एक इक्वेशन है y is equal to x tan theta one minus x upon r, इसी का मॉडिफाइड फॉर्म है। और मेनली प्रोजेक्टाइल मोशन में जो क्वेश्चंस आते हैं वो इन्हीं सारे फॉर्मूलों पर बेस्ड आते हैं। तो चलिए अपन उन सब की बात करें। जैसे क्वेश्चन नंबर फाइव में आपने जब फेंका तो two i cap plus three j cap, i cap x वाली तो हॉरिजॉन्टल में चेंज नहीं होगा, वर्टिकल डायरेक्शन में रिवर्ट हो जाती है, तो two i cap minus three j cap, तो according to that first one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए that a projectile is fired from the surface of earth with a velocity of 5 meter per second and angle theta with the horizontal. Another projectile fired from the same planet with velocity 3 meter per second at the same angle follows a trajectory which is identical with the trajectory of the projectile fired from the earth. देखिए ये जो इक्वेशन है, this one is called equation of trajectory. अगला कह रहा है कि पार्टिकल को पहला पार्टिकल और दूसरे प्लैनेट पे दूसरा पार्टिकल दोनों ही सेम ट्रेजेक्टरी को फॉलो करते हैं, which is identical with the trajectory of the projectile fired from the earth. The value of acceleration due to gravity on the planet, उस प्लैनेट पर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कितना होगा मुझे ये कैलकुलेट करके बतलाना है। तो मैंने कहा कि यदि सेम है ट्रेजेक्ट्री, तो maximum height u square sine square theta upon two g one equal to u square sine square theta upon two g two. तो यहां से g two by g one that value comes as 9 by 25, then z2 comes as, options बहुत दूर दूर हैं तो 90 by 25 चूज करना ज्यादा मतलब, और बाकी देखें z की वैल्यू 9.8 बोल रखी है ना, पर बहुत दूर दूर ऑप्शंस हैं तो ज्यादा पंगे वाला काम नहीं होगा, फिर भी अपन लमसम में देख लेंगे, कुछ प्रॉब्लम हुई तो। This one is 18, this one is 5, so this value comes as 3.6। अब यदि मैं ऑप्शंस की बात करूं तो थोड़ा सा डाटा छोटा लेना था, that's all. 3.5 metre per second square is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें, 6 के बाद 7 में देखिए क्या कह रहे हैं। A ball is projected with a velocity 10 meter per second at an angle of 60 degree with the vertical direction. देखिए बस इस क्वेश्चन में एक चीज से कंफ्यूज करने की कोशिश की गई थी और बच्चे कंफ्यूज हुए भी थे कि बॉल को हॉरिजॉन्टल के बजाय वर्टिकल से एंगल देकर फेंक दिया जाए तो इस सिचुएशन में हाईएस्ट पॉइंट पर उसकी स्पीड बतलानी है। तो हाईएस्ट पॉइंट पर देखिए फिर वही उसी पॉइंट पर अपन लौट के आते हैं, तो हाईएस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी केवल हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में होती है, that is u cos theta, जबकि थीटा किसके साथ एंगल है, थीटा हमारा वाला हॉरिजॉन्टल के साथ, यहां वर्टिकल के साथ, वर्टिकल के साथ 60 तो हॉरिजॉन्टल के साथ 30। मैक्सिमम पॉइंट पर केवल एक्स वेलोसिटी होगी and that will be 10 cos 30। Cos 30 is root three by two, तो 5 root three metre per second, that one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें, question number 8। A cricket ball is thrown by a player at a speed of 20 meter per second in a direction 30 degree above the horizontal. The maximum height attained by the ball during the motion, motion के duration में maximum height पूछी गई है, that one is u square. सीधा formula sin square theta upon 2g, इसको अपन ने डिस्कस भी किया था क्वेश्चन नंबर 5 के टाइम में, आर एच ओ टी का formula u square 20 into 20, 30 degree, sin 30 is 1 by 2 divided by z, that one is 20, ये गया 10 times. So the maximum height for this projectile motion comes as 5 meter. So third one is the correct answer. चलिए सर फिर आगे बढ़ाते हैं बात को। तो देखिए मेनली 2D और प्रोजेक्टाइल में, 2D वाले में इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन पर बेस्ड क्वेश्चंस और प्रोजेक्टाइल में सिंपली किस पॉइंट से फेंका किस पॉइंट पे फाइनली गया, वहां पर velocity range, horizontal range, horizontal velocity, time of flight, maximum height, equation of trajectory, इनसे बाहर क्वेश्चंस नहीं पूछे गए हैं अभी तक में। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 9 जो है एनएलएम का क्वेश्चन है। यहां से अपन एनएलएम और फ्रिक्शंस वाले क्वेश्चन लास्ट में फ्रिक्शन के रखे हैं हमने, पहले एनएलएम वाले क्वेश्चंस को डील करते हैं। The three blocks with masses m, 2m and 3m are connected by string as shown in figure. After an upward force, capital F is applied on block M. The masses moves upward at constant speed v. What is the net force on the block of mass 2m? देखिए ये क्वेश्चन बहुत आसान सा है, फिर इसके रिगार्डिंग अपन कुछ थ्योरी भी डिस्कस करेंगे। ये बोला गया है कि ये तीन ब्लॉक हैं, इन पर फोर्स F लग रहा है और ये तीनों कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहे हैं। कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रहे हैं मतलब किसी भी ब्लॉक पर नेट फोर्स की वैल्यू कितनी होगी, जीरो। तो चाहे m पर पूछे, चाहे 2m पर पूछे, चाहे 3m पर पूछे, तीनों पर नेट फोर्स आएगा जीरो। दूसरा इसमें एक क्वेश्चन और पूछा जाता है स्ट्रिंग में टेंशन वाला, कि जैसे मान लो ये F लग रहा है, ये जो 3m वाला है इस और 2m के बीच जो कनेक्टेड स्ट्रिंग है उसमें टेंशन कितना होगा। देखिए ये जा रहा है नेट वेलोसिटी, मतलब कांस्टेंट वेलोसिटी से, तो नेट फोर्स कितना, जीरो। मैंने कहा इधर टेंशन T2, इधर फोर्स 3mg, acceleration यदि इधर होता तो हम लिखते T2 minus three M G equal to three M into A, but acceleration zero. तो इस स्ट्रिंग में टेंशन जो आया वो 3mg के इक्वल आ गया। सिमिलरली अब जैसे इस 2m वाले पे बात करें, देखिए स्ट्रिंग का जो टेंशन है ना, बच्चे इसकी डायरेक्शन में कंफ्यूज रहते हैं। स्ट्रिंग का tension always acts towards the string, हमेशा रस्सी की तरफ लगेगा। 3m वाले पर ऊपर, 2m वाले पर इस स्ट्रिंग की वजह से नीचे। बोले जी T2 tension इधर लगा, एक 2mg और लगा, और ऊपर की तरफ लग गया T1। तो T1 इसका भी नेट एक्सेलरेशन जीरो, तो T1 2mg plus T2 के बराबर होगा, मतलब T1 5mg के बराबर आएगा। इस पर T1 लगेगा डाउनवर्ड, एक mg और लगेगा, F लग रहा है, F की वैल्यू T1 plus mg, और ये वाली वैल्यू मेरे पास सोल्व करने पर आ गई सिक्स एम जी। यदि एक्सेलरेशन का केस होता तो उसे भी सोल्व कर सकते थे। चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। The force capital F acting on a particle of mass small m is indicated by the force time diagram graph shown below. The change in momentum of particle over the time interval from 0 to 8 second. कि एक कण है स्मॉल एम द्रव्यमान पर का, उस पर फोर्स लग रहा है और ये फोर्स जो है वो वेरिएबल फोर्स है 0 से 8 सेकंड में। मुझे 8 सेकंड में टोटल चेंज इन मोमेंटम बतलाना है। देखिए यदि मैं सेकंड लॉ की बात करूं न्यूटन का, तो न्यूटन का second law F is equal to dp by dt से डिफाइन होता है। न्यूटन का second law F is equal to, और जनरली ये F in external होता है। तो dp जो लिखा जाएगा, यदि मुझे फोर्स मोमेंटम देकर फोर्स पूछे तो डिफरेंशिएट कीजिए, और फोर्स देकर मोमेंटम पूछे तो फिर चेंज इन मोमेंटम के लिए इंटीग्रेशन कीजिए। और इंटीग्रेशन में ये वाला जो डाटा है ये हमेशा this is area under force versus time curve, force और टाइम कर्व का एरिया होगा ये। अच्छा जी, <coughs> इक्वेशनल से दे तो इक्वेशन से इंटीग्रेट कर दीजिए, ग्राफ दे तो एरिया से कर दीजिए। इस एरिया में अप साइड का जो एरिया होगा कैलकुलेशन के टाइम इधर वाला, that will be taken with positive, और डाउन साइड का एरिया जो होगा that will be taken with negative. Integration of dp, यहां बच्चे बस एक ही क्वेश्चन में गलती कर सकते हैं कि ये डेल्टा पी है, सीधा पी मत लिख देना, डेल्टा पी बोले तो P final minus P initial. चलिए सर अपन अपने क्वेश्चन की बात करते हैं। हमसे चेंज ही पूछा गया है तो इनिशियल को लेकर लोड नहीं। अब देखिए इसमें एक तो ये ट्रायंगल है, एक ये रेक्टेंगल है, एक ये रेक्टेंगल है। ट्रायंगल का area one by two into two into six, ये रेक्टेंगल डाउन साइड में है तो माइनस में टू इंटू थ्री, और ये रेक्टेंगल अप साइड में है तो this will be four into three. यहां से सोल्व किया, सिक्स माइनस सिक्स ये तो गया, and this value is twelve newton into second. So according to this third one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 11। देखो मैंने वो बतलाया था ना आपको अभी क्वेश्चन नंबर 9 के साथ कि नेट फोर्स वाली जब बातें करते हैं, ये वैसा ही केस है, बस उसमें एमजी नहीं लगेगा, केवल हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में बात करनी है।
क्वेश्चन में बोला गया है कि three blocks ABC of masses 4 kg, 2 kg and 1 kg respectively are in contact on a frictionless surface as shown. A force of 14 Newton is applied on the 4 kg block, then the contact force, मतलब I have to calculate the contact force between block A and block B. तो चलिए सर, <clears throat> सबसे पहली बात, इधर 14 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, तो ऑब्वियसली ये तीनों ब्लॉक साथ साथ मूव करेंगे और इनका एक कॉमन एक्सेलरेशन होगा ए। तो हमने कहा देखिए इन दोनों को हम ना पैरेलली डील करते हैं। ये एक तो नॉर्मल रिएक्शन फोर्स वाला बनता है और एक स्ट्रिंग्स में टेंशन वाला बनता है। जैसे ये 4, ये 2 और ये 1। इधर एक्सेलरेशन ए, फोर्स लग रहा है 14 न्यूटन का, तो एक्सेलरेशन आएगा 14 upon 4 plus 2 plus 1, the acceleration comes as 2 metre per second square. मुझे ए और बी के बीच नॉर्मल निकालना है, तो बेटा जी सबसे पहले ऐसे सोचिए, normal reaction force always acts towards the body. Normal reaction force always acts towards the body. तो इन दोनों के बीच का जो नॉर्मल है फोर, फोर और 2 के बीच, 4 पर जो लगेगा टुवर्ड्स 4, 2 पर जो लगेगा टुवर्ड्स 2, 1 और 2 के बीच है, 2 पर जो लगेगा टुवर्ड्स 2, 1 पर जो लगेगा टुवर्ड्स 1। हमने कहा अभी 4 केजी की बात की जाए, इधर से लग रहा है 14, इधर से नॉर्मल एन वन बोल दो इसको, इधर लगेगा, and its acceleration is a. तो इधर वाली डायरेक्शन में लगा रहे ना, तो इस डायरेक्शन वाले फोर्स पॉजिटिव, अपोजिट वाले नेगेटिव। 14 minus N one is equals to 4 into A, तो एन वन कितना निकल के आया, 6। सिमिलरली 2 और 1 के बीच बात करें, देखिए 2 पर एन वन किधर लगेगा, टुवर्ड्स 2, और इसकी वजह से एन टू इधर और एक्सेलरेशन ए इधर, तो N one minus N two equal to two into A. Similarly यदि मैं स्ट्रिंग वाले केस को डील करता हूं ना, देखिए पैरेलली उसी को भी डील कर लेते हैं, 4 2 1 और इस पर इधर 14 न्यूटन का लगेगा, तो मैंने कहा acceleration is net force upon total mass, that one is 2। अब सबसे पहले इन दोनों के बीच, तो इस पर स्ट्रिंग टेंशन, स्ट्रिंग का tension towards the body, string का tension towards the body, normal reaction towards the string, sorry string का tension towards the string, normal reaction force towards the body. तो इधर लगा टी वन, इस पर इधर लगेगा टी वन, इस पर इधर लगेगा T2, इस पर इधर लगेगा T2। सबसे पहले 1 केजी की बात करते हैं, 14, इधर T1, इधर एक्सेलरेशन A, तो 14 minus T1 is equal to 1 into A। Similarly 4 KG की बात करें, इधर T2, इधर acceleration A, T2 is equal to 4 into A। From here we can calculate tension T2। बोलो ठीक बात। चलिए सर, तो यहां से यदि मैं बात करूं तो करेक्ट आंसर जो होगा इस क्वेश्चन के लिए that will be third one. चलिए sir next question, question number 12। 12 में बोला गया है a rigid ball of mass small m strikes a rigid wall at 60 degree and gets reflected without loss of speed as shown in the as shown in the figure below. The value of impulse imparted by the wall on the ball will be. देखिए impulse जो होता है ना, that one is called change in momentum. Change in momentum is called impulse. Generally impulsive force very large magnitude के फोर्स होते हैं, acts for a small time. यदि फोर्स बड़े मैग्नीट्यूड का है लेकिन लंबे टाइम तक एक्ट कर रहा है, that one is not not that's not an impulsive force. Impulsive force generally acts for a very small time. तो जैसे इस वाले केस में रिजिड बॉल है, 60 डिग्री पर स्ट्राइक कर रही है, 60 पर रिफ्लेक्ट हो रही है, इंपल्स निकालना है। तो हमने कहा देखिए इस सिचुएशन में before collision ball is moving in this direction at an angle theta, तो इधर लीनियर मोमेंटम mu, यदि मैं कंपोनेंट ब्रेक करता हूं तो mu cos theta और इधर वाली साइड में mu sin theta. This is the ball. उसी लाइन को आगे सीधा बढ़ा दो। आफ्टर कोलिजन हालात कुछ ऐसे हैं, एंगल सेम है, तो ये mu cos theta, this one is mu sin theta. अब देखिए इस वाले मोमेंटम में किसी टाइप का चेंज नहीं हुआ है, तो चेंज इन मोमेंटम केवल अलोंग the normal होता है, वैसे भी जनरली अलोंग the normal ही होता है यदि फ्रिक्शनलेस सरफेस है तो। तो इस सिचुएशन में चेंज इन मोमेंटम को मैग्नीट्यूड में अपन सीधा सीधा two m u cos theta, देखिए इसको लिखेंगे m u cos theta i cap plus m u sine theta j cap, इसको minus m u cos theta i cap plus minus m u sine theta j cap. Solve करोगे डेल्टा पी की value two m u cos theta आएगी। अब एंगल कितना है आपका, स्पीड है v, एंगल है 60 एंड cos 60 is 1/2, तो चेंज इन मोमेंटम जो पार्टिकल का निकल कर आया that comes as mv। So according to this fourth one is the correct answer. चलिए सर क्वेश्चन नंबर 13 की बात करते हैं। 13 में बोला जा रहा है two blocks A and B of masses 3m and small m respectively are connected by a massless inextensible string. The whole system is suspended by a massless spring as shown in the figure. The magnitude of acceleration of A and B immediately after the string is cut are respectively. जैसे ही स्ट्रिंग को काटा उसके ठीक बाद मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सेलरेशन क्या होगा। देखिए इसमें तीन वैरायटी के क्वेश्चन बनते हैं, हम तीनों की बात करेंगे फिर अपने क्वेश्चन में लौट कर आएंगे। जैसे <clears throat> मासेस वही रखते हैं ना, थ्री एम स्मॉल एम, अपने वाले केस को सबसे लास्ट में डील करेंगे, बन गया बीच में, डील लास्ट में करेंगे, थ्री एम और स्मॉल एम, ठीक है। अब just before the cutting, just before cutting the string और स्प्रिंग, कोई भी एक हिस्सा काटा जाए उससे ठीक पहले, मैंने कहा अभी देखो ऐसा है, एक नॉर्मल सी चीज याद रखना, जिस हिस्से को आपने काट दिया, चाहे स्प्रिंग हो चाहे स्ट्रिंग हो, स्प्रिंग हो चाहे रस्सी हो, जिसको काट दिया उसमें टेंशन जीरो, इसको काटा इसमें टेंशन जीरो, इसको काटा तो इसमें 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 जीरो। जिसको काट दिया उसमें तो तुरंत ही जीरो, जिसको नहीं काटा उसमें यदि स्प्रिंग है तो काटने से ठीक पहले, just before cutting the spring and just after cutting the spring, tension will remain same, tension will remain same. और यदि स्ट्रिंग है तो टेंशन कैन वेरी, स्ट्रिंग है tension can vary according to requirement, but spring है तो सेम रहेगा। आओ जरा, अब जैसे मैं यदि टेंशन बतलाना चाहूं ना, तो इसमें टेंशन होगा कितना, mg, इसी को तो बैलेंस करना है, ये mg और ये थ्री एम, तो इसमें टेंशन होगा कितना, फोर एम जी।
सही है। यदि मैं नीचे वाले हिस्से को कट करता हूं यहां से, टेंशन कितना? जीरो। भाई साहब गिरेंगे आराम से, और कोई फोर्स नहीं, ग्रेविटी के अंडर फ्री फॉल। यदि मैं इस हिस्से को काटता हूं इसको, तो सुनो हालात क्या होंगे भाई। इसको काटा ना तो ये तो फ्री फॉल करेगा, और थ्री एम जो है ऊपर स्प्रिंग में टेंशन चेंज होना नहीं है, ठीक है। पहले अपन इसी को डील कर लेते हैं कि इसको काटा तो ये फ्री फॉल करेगा। अब इस पे सोचो ऊपर क्या लग रहा है, फोर एम जी, नीचे ग्रेविटी की वजह से क्या लग रहा है, थ्री एम जी। तो एक्सेलरेशन कितना, four M G minus three M G upon three M. ये, ये वाला केस हो गया। यदि अपन नीचे वाले हिस्से को काटें तो देखो फोर्स, यदि स्प्रिंग है तो फोर्स में चेंज नहीं होगा। अब मैं कहूं यदि मैं ऊपर वाले हिस्से को काट दूं तो ऊपर वाले हिस्से को काटते ही ये थ्री एम और ये एम, एम पर नीचे की ओर क्या लगेगा, एम जी, ऊपर की ओर भी एम जी, नीचे की ओर भी M G, net force zero, it will momentarily in rest. और भाई साहब जो है इन पर स्प्रिंग का एम जी और ग्रेविटी का थ्री एम जी, तो एक्सेलरेशन कितना आया, four M G upon three M. सही बात। सिमिलरली इधर वाले में आओ, देखो इसको काटने से ठीक पहले के हालात, बोले जी इधर एम जी और इसमें फोर एम जी। मान लो मैंने इस वाले हिस्से को काटा तो ये तो फ्री फॉल करेगा, मोशन अंडर ग्रेविटी जाएगा। इसके बोला स्प्रिंग का तो गया, स्ट्रिंग है ऊपर, तो मैंने क्या कहा था, स्प्रिंग में टेंशन चेंज नहीं होगा यदि वो कटा नहीं है तो, लेकिन स्ट्रिंग में टेंशन चेंज हो सकता है, तो उसमें टेंशन हो जाएगा खट से फोर एम जी की बजाय थ्री एम जी, और हमारा थ्री एम जो होगा वो मोमेंटरली किसमें होगा, रेस्ट में होगा। सही। अच्छा, यदि मैं इसकी बजाय इसको काट दूं तो सेम टू सेम यही हालात, इस पर तो नेट फोर्स उतना ही बना रहेगा। बोले जी एमजी नीचे एमजी ऊपर, स्प्रिंग में टेंशन, यदि स्प्रिंग को काटा नहीं गया है, यदि स्प्रिंग को काटा नहीं गया है तो स्प्रिंग में टेंशन चेंज नहीं होगा, यदि स्प्रिंग को काटा नहीं गया है तो उसमें टेंशन चेंज नहीं होगा। तो बोले जी इसमें तो चेंज होगा नहीं, तो इसका एक्सेलरेशन जीरो, और इस पर नीचे एक तो एमजी और एक थ्री एम जी, तो इसका एक्सेलरेशन कैलकुलेट कर सकते हैं। सही है। अब आओ जरा अपने केस में कहां से काटा गया, पहले तो ये वाले क्वेश्चन को देखें जरा।
<clears throat> स्ट्रिंग को, डोरी को काट दिया। जैसे ही डोरी को काटा, हमने कहा जी ये तो कटा, तो भाई साहब तो फ्री फॉल करेंगे, इनका एक्सेलरेशन जी के बराबर होगा। और 3m की बात करें तो स्प्रिंग में टेंशन चेंज नहीं होगा, बोले जी 4mg, नीचे ग्रेविटेशनल फोर्स तो लगेगा, बोले जी 3mg, एक्सेलरेशन होगा 4mg minus 3mg upon 3m, तो एक्सेलरेशन निकल कर आया g by three. तो lower block acceleration a, upper block acceleration g by three, A का g by three और b का g, तो first one is the correct answer. चलिए सर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 14। देखिए पुली कंस्ट्रेंट पर मेनली आने वाला ये एकमात्र, मतलब ऐसा क्वेश्चन एक पुली वाले आते हैं, ब्लॉक दो तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, पर जनरली एग्जाम्स में पुली कंस्ट्रेंट वाले क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो सिंगल पुली से ज्यादा पूछे जाते हैं। और उसमें एक्सेलरेशन का बोले जी जैसे ये मास m1, ये मास m2, acceleration का सिंपल फॉर्मूला होता है net pulling force upon total mass. यदि m2 ज्यादा तो नेट पुलिंग फोर्स होगा m2g minus m1g upon m1 plus m2। और इस स्ट्रिंग में जो टेंशन होता है उसकी वैल्यू होती है 2m1g upon m1 plus m2। अच्छा, यदि m1 ज्यादा होगा तो m1g minus m2g upon m1 plus m2, जो हैवी होगा that will fall in downward direction और जो लाइट होगा that will move in upward direction. चलिए सर, तो हम इसमें बात करें, हमारे पास 4 kg और 6 kg के दो ब्लॉक्स हैं, ठीक है, कौन सा ज्यादा? 6 kg। क्या पूछा गया है? Two bodies of mass 4 kg and 6 kg are tied to the ends of a massless string. The string passes over a pulley which is frictionless, okay. The acceleration of the system in terms of acceleration due to gravity, and the acceleration is net pulling force upon total mass. So 2g by 10. So the acceleration in this case comes as z by 5. देख लीजिए पुली कंस्ट्रेंट को हम कितना बच्चे बहुत इंटरेस्टेड होते हैं पुली कंस्ट्रेंट को लेकर, दो पुली, तीन पुली, टी डॉट ए लगा रहे हैं, टी डॉट एक्स लगा रहे हैं, एंड एग्जाम में केवल सिंगल पुली पर बेस्ड क्वेश्चंस। आगे भी देखना, जो भी क्वेश्चंस फ्रिक्शन के साथ भी पुली वाले आए हुए हैं वो मेनली सिंगल पुली बेस्ड आए हुए। इसीलिए बेटा जी GURUNEETi आपकी हेल्प करेगी कि क्या पढ़ना है और कितना पढ़ना है, कौन से टॉपिक में, चैप्टर में कौन से पॉइंट से स्पेसिफिकली क्वेश्चंस ज्यादा पढ़े जाते हैं जिन्हें हम सुपरफिशियली पढ़ के छोड़ देते हैं और वहीं से एग्जाम में क्वेश्चन पाते हैं। तो आपके लिए 2013 से 2022 तक के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन इसीलिए रिप्रेजेंट किया गया है कि बच्चे के उस सबसे बड़े सवाल का जवाब कि सर रिवीजन में कब कितना पढ़ा जाए, बिल्कुल आसानी से उसे मिल सके। चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। Question number 15, a ball of mass 0.15 kg is dropped from a height of 10 meter, strikes the ground, rebounds the same height, magnitude of impulse imparted to the ball. बोला सर मैग्नीट्यूड ऑफ इंपल्स, अभी फिर पूछा इंपल्स, दूसरी बार इंपल्स से रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा गया है, और इंपल्स बोले तो change in momentum, change in momentum. अब बॉल जो है वो 0.15 केजी की है, 10 मीटर से आपने गिराया, ग्राउंड पर स्ट्राइक हुई, रिबाउंड हुई सेम हाइट तक। तो यदि मैं किसी भी बॉल को, किसी पार्टिकल को बोले एच हाइट से रिलीज करता हूं, तो ग्राउंड से कोलाइड होते टाइम उसकी स्पीड का फॉर्मूला जो होता है ना वो रूट टू जी एच होता है। स्पीड का फॉर्मूला जो होता है वो रूट टू जी एच होता है। यदि मैं उसे you speed से फेंकता हूं तो उसकी maximum height U square by two G से दी जाती है। यदि वो सेम हाइट तक गया है तो just before the collision and just after the collision velocity का मैग्नीट्यूड सेम होगा, बट डायरेक्शन अपोजिट है। डायरेक्शन अपोजिट है तो हमने कहा जी सर इंपल्स तो सीधा सीधा टू एम वी के बराबर हो जाएगा, जाते टाइम माइनस एम वी, ऊपर जाते टाइम प्लस एम वी, नीचे आते time minus M V, one D के अकॉर्डिंग सोल्व कर लें तो टू एम वी, मतलब टू एम साथ में रूट टू जी एच। चलिए सर, बॉल का मास है point one five K G, two G के प्लेस पर टेन, और किस हाइट से आपने बॉल को ड्रॉप किया है, ball is dropped from a height of 10 metre, so इसके प्लेस पर 10।
ये डाटा आया point three into ten root two. This one is three and this one is one point four one four, तो four point two four, four point two four two, that is the answer. तो इसके अकॉर्डिंग यदि मैं बात करूं, then first one is the correct answer. चलिए सर 15 के बाद क्वेश्चन नंबर 16 की बात करते हैं। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, मतलब ऐसा कि अपन एग्जाम में देख के सोचे यार ये भी पूछते हैं क्या, और कई दफा ऐसे क्वेश्चंस में ही जल्दी जल्दी में बहुत गलती कर जाते हैं। छोटी सी गलती, मिस्टेक कैलकुलेशन की, जल्दी में क्वेश्चन में देख के कि हाँ बहुत आसान है, एक दफा आराम से पढ़ लो, जो आसान लगे उसमें एक दफा वापस से रिकॉल कर लो कि पूछा तो यही है ना, कहीं क्वेश्चन घुमा हुआ तो नहीं है। जैसे अपन ने प्रोजेक्टाइल में वो क्वेश्चन पढ़ा था और उसमें एंगल जो था वो वर्टिकल से था ना कि हॉरिजॉन्टल से। चलिए तो इस वाले क्वेश्चन में देखें, the distance covered by a body of mass 5 gram having linear momentum 0.3 kg meter per second in 5 second. 5 ग्राम द्रव्यमान वाली वस्तु का रेखीय संवेग दिया गया है, 5 सेकंड में तय की गई दूरी पूछी गई है। तो हमने कहा सर सबसे पहले लीनियर मोमेंटम होता है एमवी, मैग्नीट्यूड में 0.3 है, बॉडी का मास 5 ग्राम है, तो हम यहां से स्पीड निकाल लेते हैं। 10 की पावर माइनस थ्री को उधर भेजा, plus three five, this one is 300 by five, तो स्पीड निकल आई बेटा 60 मीटर पर सेकेंड। और मुझे यहां से सीधा सीधा डिस्टेंस बतलानी है, तो डिस्टेंस जो होती है that is speed into time. So this one is 60 into 5 and distance comes as 300 meter. This is the distance traveled by the body. तो आसान सा क्वेश्चन है और I think इसमें तो मिस्टेक के चांसेस भी कम है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर 17 देखिए बेटा। In the diagram shown normal reaction force between 2 kg and 1 kg, surface को स्मूथ मानना है, Z10 लेना है और ये बतलाना है कि नॉर्मल रिएक्शन फोर्स क्या होगा। देखिए इस सिचुएशन में हमें इस क्वेश्चन को डील करना है, तो सबसे पहले बोले जी बॉडी उधर मूव करेगी जिधर नेट फोर्स होगा। तो हमारे पास ये जो तीन ब्लॉक्स रखे हुए हैं, this one is of 1 kg, this one is of 2 kg, this one is of 3 kg।
नेट मास कितना बेटा? 6 केजी। अलोंग द प्लेन अपन ने क्वेश्चन डील किया था 2D में, याद हो तो। Along the plane net force 6g sin 30, सबका लगा दिया अपन ने, 3g sin 30, 2g sin 30, 1g sin 30, 6g sin 30, sin 30 1 by 2, this one is 30। अच्छा जी, यदि हम हमारे दो फोर्सेस की बात करते हैं, इधर फोर्स लग रहा है 60 और इधर फोर्स लग रहा है 18, तो देखिए ये 30 ये 18, नेट फोर्स आया 48। हमारे पास डाउनवर्ड 48 है, अपवर्ड 60 है, so no doubt box will move along the plane in upward direction and acceleration will be net force upon total mass, 3 plus 2 plus 1. I did like 7, uh, sorry 6, total mass 6 था. So this will be 12 by 6, so acceleration is 2 meter per second square. Now what I have to calculate, normal reaction force between 2 kg and 1 kg, इन दोनों के बीच निकालना है। देखिए 1 kg का यदि मैं FBD बनाऊं, इधर लग रहा है 1g sin 30, that one is 5, इधर लग रहा है 1g cos 30, इधर लग रहा है नॉर्मल बाय प्लेन, इधर 18 और इधर 2 kg 1 kg पर जो नॉर्मल लगाएगा। Normal always acts towards the body, simple, खत्म बात। बोले सर नॉर्मल लग रहा है इधर, इधर एक तो 5 लग रहा है, एक 18 लग रहा है, तो मैंने कहा n minus eighteen minus five, that one is 1 into acceleration. जो भी नेट फोर्स निकल कर आया we will put it equal to M A. तो यहां से नॉर्मल निकल कर आ गया मेरे पास 23 and 2, that value comes as 25 newton. तो इसके अकॉर्डिंग यदि मैं बात करूं तो third one is the correct answer. चलिए सर आगे बढ़ाते हैं बात को। क्वेश्चन नंबर 18 जो है ये फ्रिक्शन का क्वेश्चन है। <coughs> देखिए 18 वाला जो क्वेश्चन है ना, मतलब मेनली अपन इसको फ्रिक्शन से देखते हैं और बच्चे इस क्वेश्चन को हमने फ्रिक्शन में इसलिए रखा है कि बच्चे इस क्वेश्चन को देख के समझे कि यार इसे फ्रिक्शन से डील करने की बजाय, इस वाले क्वेश्चन को फ्रिक्शन से डील करने की बजाय हम वर्क एनर्जी पावर से डील करेंगे ना, तो बहुत आसानी से ये क्वेश्चन डील हो जाएगा। वर्क एनर्जी थ्योरम ये कहता है वर्क एनर्जी थ्योरम कि टोटल वर्क डन जो होता है वो K final minus K initial के इक्वल होता है। किसी भी फोर्स, ये वर्क एनर्जी थ्योरम, किसी भी फोर्स का वर्क डन निकालना होना कांस्टेंट मैग्नीट्यूड का, तो F S cos theta, force displacement, theta is the angle between force and displacement. ठीक बात, ये दो कंसेप्ट हम इसमें यूज करेंगे। यदि सेम डायरेक्शन में तो फोर्स का वर्क डन मैक्सिमम होता है, अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स का वर्क डन नेगेटिव आएगा, मैक्सिमम में माइनस में। यदि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट परपेंडिकुलर तो वर्क डन कितना आएगा, जीरो आएगा। तो अपन क्वेश्चन नंबर 18 को देखें, बोले sir the upper half of an inclined plane of inclination theta is perfectly smooth while lower half is rough. A block starting from rest at the top of the plane will come again come to rest at the bottom if the coefficient of friction between block and the lower half of the plane is given by. Okay. कि कोई ब्लॉक है इंक्लाइंड प्लेन पर और इस इंक्लाइंड प्लेन का अपर हाफ तो परफेक्टली स्मूथ है, लोअर हाफ परफेक्टली रफ है। तो यदि स्मूथ प्लेन पर बॉडी मूविंग होगी ना, तो केवल इधर वाला फोर्स mg sin theta लगेगा, mg cos theta और नॉर्मल बैलेंस कर देंगे। लेकिन यदि रफ प्लेन पर बॉडी होगी तो डाउनवर्ड मोशन में इधर लगेगा mg sin theta और इधर लगेगा म्यू mg cos theta. तो हम ये बोलेंगे कि सर mg sin theta का वर्क डन जो है वो 2L distance के लिए हो रहा है, L ये वाली और L ही ये वाली, दोनों के बीच का एंगल जीरो। कोस थीटा जो है ना, म्यू mg cos theta, उसका वर्क डन L distance के लिए हो रहा है, लेकिन फोर्स इधर लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट इधर, दोनों के बीच एंगल कितना, 180। Initial kinetic energy zero, final kinetic energy भी जीरो। ने कहा जी सर ये आ गया। तो यहां से सोल्व करने पर two M G L sine theta equal to mu M G L cos theta, M G गया एल गया, तो two sine theta by cos theta That value is tan theta. तो अकॉर्डिंग टू दिस हमारा जो करेक्ट आंसर होगा that will be mu equal to 2 tan theta. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। तो इसमें बोला जा रहा है a system consist of three masses m1, m2 and m3 connected by a string passes over a pulley P. The mass m1 hangs freely and m2 and m3 are on a rough horizontal table. The coefficient of friction हमें गिवन है कि म्यू है। The pulley is frictionless and of negligible mass. The downward acceleration of mass m1. कि तीन मास पार्टिकल्स हैं m1, m2 और m3। ये फॉल हो रहा है, मतलब मूव कर रहा है डाउनवर्ड, यहां फ्रिक्शन कोफिशिएंट म्यू और यहां फ्रिक्शन कोफिशिएंट म्यू। देखिए इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग सिंपल सा कंसेप्ट वही total acceleration, acceleration is net pulling force upon total mass. तो इस वाले केस में बेटा हालात कुछ ऐसे हैं कि हमारे पास तीन मास पार्टिकल्स हैं, ये m, ये m और ये m। ये डाउनवर्ड मूव करेगा, ये mg, ये इधर मूव करेगा तो फ्रिक्शन इधर mu mg, that is opposing force, और इधर भी फ्रिक्शन म्यू mg, इसका इधर मोशन होगा, इसलिए फ्रिक्शन हमेशा रिलेटिव मोशन को अपोज करता है। तो m और m उधर जाना चाह रहे तो इधर लगेगा, मोशन को अपोज नहीं करता है। तो एक्सिलरेशन जो आएगा इस सिस्टम का, उसका सिंपल सा फंडा नेट पुलिंग फोर्स। देखिए mg ड्राइविंग है, म्यू mg और म्यू mg अपोजिंग है, mg minus mu mg minus mu mg divided by total mass, और टोटल मास कितना है m, m और m, that one is 3m। तो एक्सेलरेशन निकल आया net pulling force upon total mass. तो हमने कहा सीधा सा acceleration g 1 minus two mu divided by 3। एक तो ये केस यदि एक्सेलरेशन पूछ लिया जाए तो, यदि टेंशन पूछ ले तो देखो सिंपल सी बात, इस वाली स्ट्रिंग में पूछे ना तो यहां से निकाल लो। बोले जी इस स्मॉल एम पर इधर लगेगा mg, इधर टेंशन टी, एक्सेलरेशन डाउनवर्ड, तो क्या लिखोगे mg minus T equal to M A, tension की वैल्यू आ गई mg माइनस ए, इसको मैं कह देता हूं T1 पहला। दूसरा, यदि इस वाली स्ट्रिंग में टेंशन निकालना हो तो भाई साहब से बात करिए, सीधा सीधा बोले सर इस पर जो लगने वाला है, इधर टेंशन T2, backward में म्यू एम जी, इधर एक्सेलरेशन A। बच्चे जनरली ऐसे कंफ्यूज रहते हैं, बोला सर अपवर्ड फोर्स पॉजिटिव लें, डाउनवर्ड फोर्स पॉजिटिव लें, लेफ्ट वाला पॉजिटिव लें, राइट वाला। तो बेटा जी एनएलएम में मोशन की डायरेक्शन वाले फोर्स को लिखना है पॉजिटिव एंड अपोजिट वाले को लिखना है नेगेटिव। तो यहां देखो सिंपल सा फंडा, T2 को पॉजिटिव, म्यू एम जी को negative and we will put it equal to कितना, ma। चलिए वापस से लौट के आते हैं अपने क्वेश्चन पर, और हमारे क्वेश्चन का आंसर है z one minus two mu divided by three. तो इसके अकॉर्डिंग यदि मैं बात करूं then third one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए बिल्कुल सेम टू सेम वैसा ही क्वेश्चन है, बस उसमें तीन थे, इसमें ब्लॉक दो है। फंडा वही लगेगा, net pulling force upon total mass, tension निकालना है, net force is equal to mass into acceleration. दो सिंपल फंडे, और इनके ऊपर बैक टू बैक 2015 में, और ये वाला जो क्वेश्चन आया हुआ 2014 में, दो क्वेश्चन एक साथ, मतलब 14 में पूछा गया, सेम कंसेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन 15 में पूछा गया। तो इस वाले क्वेश्चन की यदि मैं बात करूं कि block of mass m1 rest on a horizontal table, a light string connected to it passes over a frictionless pulley at the edge of a table and from its other end another block B of mass m2 is suspended. The coefficient of kinetic friction between the block and the table is mu k. When the block A is sliding on the table, I have to calculate tension in the string. देखिए सिंपल सा फंडा, यहां पर ब्लॉक रखा गया है। Now what is the mass is, इसका मास है m1 और जो हैंगिंग ब्लॉक है इसका मास है m2। ये इधर जा रहा है तो फ्रिक्शन इधर लगेगा और coefficient of kinetic friction mu k given है, तो नॉर्मल के बेसिस पर mu k in m1 into g, that one is the force, friction force. तो मैंने कहा इधर लग रहा है देखो m2g, acceleration है इधर, तो फंडा क्या बोले जी, net pulling force upon total mass, simple. दूसरा, यदि मुझे टेंशन निकालना है स्ट्रिंग में, ये टी निकालना है, तो यदि मुझे टेंशन कैलकुलेट करना ना स्ट्रिंग में, तो टेंशन का सिंपल सा कैलकुलेशन होगा। बोले जी टेंशन is equal to, इस पर लगा दे सीधा सीधा, या फिर चाहे तो इस पर लगा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना। जैसे मैं इसमें लिखता हूं डाउनवर्ड एक्सेलरेशन है ना, तो m2g को किसके साथ लिखूंगा, प्लस के साथ। टेंशन को किसके साथ लिखूंगा, माइनस के साथ, और इसको किसके इक्वल पुट करना है मुझे, m2 into A. चलिए वैल्यूज पुट कर लेते हैं, m2 z minus a, that one is the tension in string, तो m2 z minus a की वैल्यू रखते हैं, z common, m2 minus mu k m1 upon m one plus m two. Solve कर लेते हैं, जी भी बाहर ले आते हैं बेटा, एम टू जी, एलसीएम लिया, m one plus m two minus m two plus में क्या, mu k into m one divided by m one plus m two. देखिए ये एम टू तो सही हो गया, इन दोनों में बात की तो एम वन कॉमन आ गया, तो हमारा टेंशन निकला है स्ट्रिंग में m one m two g one plus mu k, यहां से मैंने एम वन कॉमन लिया है, divided by m1 plus m2. So this is the tension in the string. So according to this, the fourth one is the correct answer. चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखो टेंशन मेनली मैंने कहा ना कंस्ट्रेंट मोशन को बहुत लिमिटेड पढ़ना, सिंगल पुली वाले क्वेश्चंस पे ज्यादा कंसंट्रेशन देना। चलिए सर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, question number 21, which of the following statements is incorrect. कुछ फ्रिक्शन के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स है, इनकरेक्ट बतलाना है। अभी अपन ने बोला था उसके बारे में कि frictional force always opposes the relative motion, motion को अपोज करेगा ऑलवेज, स्टेटमेंट नॉट करेक्ट होगा। तो पहला statement, frictional force always opposes the relative motion, correct one. Second one, coefficient of sliding friction as dimensions of length, नहीं, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन चाहे स्लाइडिंग हो, काइनेटिक हो, चाहे रोलिंग हो, तीनों ही डायमेंशनलेस होते हैं। तो स्टेटमेंट टू जो है वो इनकरेक्ट होगा and that is the answer of our question. <coughs> अपन अगले दो की बात करते हैं। The limiting value of static friction, देखिए एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करने के साथ स्टैटिक फ्रिक्शन की वैल्यू जो है वो इंक्रीज होती है और वो वैल्यू कुछ इस टाइप से इंक्रीज होती है। उसके बाद मैक्सिमम होने के बाद यदि coefficient of kinetic friction static friction के इक्वल है तब तो ग्राफ आता है फ्रिक्शन का ये वाला, यदि उससे कम है तो ग्राफ आएगा फ्रिक्शन का ये वाला। ये ग्राफ है frictional force against external force. तो limiting value of static friction is directly proportional to the normal reaction force. ये वाली वैल्यू जो होती है किसके इक्वल होती है, म्यू एस इंटू एन के, और ये वाली वैल्यू जो होती है वो किसके इक्वल होती है, म्यू के इंटू एन के। तो इसकी लिमिटिंग वैल्यू जो है स्टैटिक फ्रिक्शन की वो नॉर्मल के प्रोपोर्शनल है, बिल्कुल है sir. Third one is correct. Rolling friction is smaller than the sliding friction, बिल्कुल सर। तीन फ्रिक्शन होते हैं, static, kinetic and rolling. Static maximum, फिर काइनेटिक, फिर rolling friction. Okay dear, so that's all from my side in this discussion. तो इसमें अपन ने projectile mainly 2D projectile, NLM और फ्रिक्शन के 2013 से 2020-22 तक के क्वेश्चंस डिस्कस किए। होप की आपके एग्जाम 2023 में हमारा डिस्कशन बिल्कुल हेल्पफुल रहे और आप इसी साल सेलेक्ट हो, इन्हीं दुआओं के साथ ऑल द Best बेटा जी। तब तक के लिए गुड बाय।